हाय एवरीवन, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आपको फ़ोटो डालने में बहुत परेशानी होती है जब भी आप कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम का फॉर्म भरते हो, फिर चाहे वो SSC का हो या फिर ibps का या फिर कोई सा भी एग्ज़ाम हो। तो या तो आपके लैपटॉप में कैमरा नहीं है या फिर आपका जो वेबकैम है उसका क्वालिटी उतना बढ़िया नहीं है। तो आप बार-बार जो है पहले लैपटॉप में फिल करोगे बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसके बाद फ़ोटो खींचने के लिए फ़ोन खोलोगे। इसके लिए जो वेबसाइट है और जो गवर्नमेंट का जो वेबसाइट है वो लोग ये प्लानिंग आपको देते हैं by scanning the Q R code given below. आपने इतना बारी फॉर्म भरा होगा पर इस चीज़ के ऊपर गौर नहीं फरमाया होगा कि इसका क्या मतलब है by scanning the Q R code given below. तो इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि इसका उपयोग हम लोग आखिर करते कैसे हैं, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले तो क्लिक here to scan करते हैं, क्लिक। अब ये आ गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या करना
हर फ़ोन में क्यूआर स्कैनर का ऑप्शन होता है और अगर नहीं है आपके फ़ोन में तो आप Q R scanner app download करके भी कर सकते हो। अब क्यूआर स्कैनर को खोल करके इस क्यूआर को स्कैन करना है। यहाँ से आपको वो वेबसाइट पे ले जाएगा, ओपन इन ब्राउज़र, ठीक है। अब ये ibps के वेबसाइट पर आ गए। अब कैप्चर फ़ोटो करना है। कैप्चर फ़ोटो करने के बाद आपको फ्रंट कैमरा ओपन करना है और एक फ़ोटो लेना है, क्लियर फ़ोटो, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, दिखाऊंगा। फ़ोटो क्लिक करते के साथ ही ये ऑप्शन आएगा। ओके करने के बाद आप जैसे ही स्क्रीन पे देखोगे तो आपका फ़ोटो जो है वो 10 सेकंड के अंदर अंदर अपलोड हो चुका होगा। तो यहाँ से हम लोग अपना फ़ोटो डायरेक्टली ले सकते हैं बिना।
लुक how easy it was, आराम से अपलोड हो गया ना बिना किसी परेशानी के। मेरे लैपटॉप में तो वेबकैम है ही नहीं, तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि बिना वेबकैम के या फिर बिना मोबाइल में स्विच हुए आप कैसे फ़ोटो आसानी से अपलोड कर सकते हो किसी भी एग्ज़ाम में जहाँ पे QR code scanner का ऑप्शन होता है। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही वैल्यूएबल होगी, आपको समझ में आ गया होगा। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, और कोई भी एग्ज़ाम से रिलेटेड डाउट हो, चाहे वो सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, फॉर्म फिलिंग से हो या किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, आप एकदम फ्रीली कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो। मैं ज़रूर नई वीडियो के साथ आऊँगा। तब तक के लिए tata, bye bye and all the best.